Hello student, this is your sixth lecture of electrical machine. Last में अपने एग्जांपल uh, किया था इंडक्शन मोटर के अंदर, ठीक है, टॉर्क uh, के बेस पे, ये भी टॉर्क के बेस पे ही है। तो इसमें क्या डिफरेंस है? Delta connected six pole fifty hertz three phase induction motor has a rotor resistance of zero point one five ohm per phase and exert a maximum torque at eight eight zero R P M, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ पे मैक्सिमम टॉर्क मिल रहा है वो स्पीड आपको दी गई है। कैलकुलेट करना है percentage maximum torque that would be exerted, ठीक है। परसेंटेज टॉर्क आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है दो कंडीशन पे, एट स्टैंड स्टिल मतलब जब वो चालू, मतलब स्टैंड स्टिल मतलब आप स्टार्टिंग समझ लो, ठीक है, जब स्टार्टिंग नहीं हुई है मतलब अभी जस्ट स्टार्ट होने की बात हो रही है उस कंडीशन में, और आपको nine four zero R P M पे भी वो मैक्सिमम टॉर्क फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे वन बाय वन आप देखो कि कौन सी चीज़ें आपको दी गई है और कौन सी फाइंड करनी है, ठीक है। तो पहला तो आपको यहाँ पे बोला गया है कि भाई percentage of maximum torque find करो, ठीक है, एट स्टैंड स्टैंड स्टिल, ठीक है। तो स्टैंड स्टिल मतलब क्या हुआ, T S T starting torque हो गया, ठीक है। तो कितने परसेंटेज होगा, तो आपको वैसे भी पता है T S T upon T M का रेशियो क्या है, ठीक है, आपने पहले थियरी में पढ़ा ही है। T S T upon T M क्या होता है, two A upon A square plus one, और ए क्या है वहाँ पे, एस मैक्स है, ठीक है। हम एस मैक्स को ए बोल दिया है वहाँ पे हमने, ठीक है। तो A is equal to S max होगा। तो पहले जब भी आपको कुछ भी फाइंड करने को बोल रहा है तो वो देखिए कि वो इक्वेशन में क्या क्या आपके पास नहीं है, ठीक है, और ट्राई कीजिए वो फाइंड करने के लिए। देखो बुक में तो ऐसे दिया होगा कि वन बाय वन, आप ऐसे नहीं सोच सकते ना, आप कैसे सोचोगे कि आपको फाइंड क्या करना है पहले और उसमें क्या क्या आपके पास नहीं है, और जो जो नहीं है वो चीज़ें फाइंड कर लो डेटा में से, ठीक है। तो हमको यहाँ पे एस मैक्स चाहिए, मतलब ए चाहिए तो एस मैक्स चाहिए, और एस मैक्स के लिए क्या करोगे आप, एस मैक्स आपको पता है कि कोई भी स्लिप फाइंड करनी हो तो N S minus N upon N N S, ठीक है। यहाँ पे आपको स्पीड दी गई है, मैक्सिमम पे कितनी स्पीड है, एट एट ज़ीरो, ठीक है। तो आप स्लिप फाइंड कर लो। अब एस मैक्स ए मिल जाने के बाद आपको कुछ और फाइंड करना है, देख देख यहाँ पे देखो, जब आपके पास आ, कुछ यहाँ पे डेटा है, एन एस नहीं है, ठीक है, तो एन एस भी यहाँ पे फाइंड करना पड़ता है कि N S one twenty F by P है, ठीक है। तो जो भी आपको एस मैक्स मिला है वो इक्वेशन के अंदर रख दो, टी एस टी आपको परसेंटेज में मिल जाएगा कि यहाँ पे देखो कितने परसेंटेज है, twenty three point six six percentage है मैक्सिमम टॉर्क के, ठीक है। मतलब आप जब प्रैक्टिकली सोचो इसको कि जब भी स्टार्ट होगी मोटर तो जो मैक्सिमम इस मोटर का टॉर्क दे सकता है उससे twenty three point six six time ये आपको टॉर्क देगी, ठीक है, percentage twenty three point six six percentage वो आपको टॉर्क देगी, ठीक है। और आप अगर ऐसे देखना चाहो तो zero point two three six six time, ठीक है, मतलब मैक्सिमम टॉर्क से कम है, ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, उतने परसेंट आपको स्टार्टिंग में टॉर्क मिलेगा, ठीक है।
तो ये एक चीज़ फाइंड कर ली हमने, ठीक है, स्टैंड स्टिल पे। अब nine four zero R P M पे आपको फाइंड करना है, तो nine four zero R P M find करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको बेसिकली फाइंड करनी है, फाइंड करना है टॉर्क कितने परसेंटेज मैक्सिमम से। यहाँ पे स्टैंड स्टिल था तो हमने T S T upon T M directly use कर लिया, ठीक है। पर जब आपके पास कोई और टॉर्क है, मतलब कोई एस टी नाम का टॉर्क है, यहाँ पे टी एस टी था तो आपके पास सिंपल था, ठीक है, आपके पास रेशियो था, पर कोई अननोन स्पीड पे आपको फाइंड करने को बोला है, ठीक है, तो इक्वेशन वही रहेगा टी अपॉन टी, जैसे हम वहाँ पे T S T upon T M लेते थे, यहाँ पे कोई टॉर्क अलग है, तो जो जहाँ पे हम स्टार्टिंग की slip S S S S T क्या होता है, स्टार्टिंग की स्लिप क्या होती है, वन होती है, ठीक है, तो यहाँ पे वन नहीं होगी क्योंकि कोई अलग स्पीड दी गई है आपको, तो कोई एस नाम की स्लिप होगी वहाँ पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे S is equal to one नहीं लेंगे, यहाँ पे देखो S is equal to one ले लिया है, इसकी वजह से ये इक्वेशन आ रहा है, ठीक है, पर हमारे पास यहाँ पे S is equal to one नहीं है, ठीक है, तो पूरा इक्वेशन आएगा two T T max upon S M upon S, S upon S M, ठीक है। ये इक्वेशन कैसे डिराइव हुआ वो रेशियो वाले वीडियोस में देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एस फाइंड करनी पड़ेगी, ठीक है। स्लिप क्या है और nine four zero R P M पे क्या स्लिप है वो फाइंड कर लो, इक्वेशन में पुट करो। तो यहाँ पे क्या मिल रहा है कि अगर ये स्पीड पे आप देखना चाहो तो आपका जो टॉर्क है वो कितना है, अस्सी परसेंट है मैक्सिमम टॉर्क के, ज़ीरो पॉइंट एट टाइम्स है, ठीक है। यहाँ पे भी आपका जो टॉर्क है वो क्या है, मैक्सिमम टॉर्क से कम है, ठीक है। और एक चीज़ आप फाइंड अपने ओर से करो कि जब यहाँ पे क्या है zero point two three times max है, ठीक है, तो आप ऐसी स्पीड फाइंड करो, ऐसी स्पीड फाइंड करो कि जहाँ पे आपको मैक्सिमम टॉर्क मिल रहा है, ठीक है। ये आपका टास्क है। ये दोनों चीज़ों को आप देखो और फिर डिसाइड करो कि आप कौन से टॉर्क पे आपको मैक्सिमम स्पीड मिलेगी और वो स्पीड कितनी है वो मुझे कमेंट करो, ठीक है। तो ये सेकंड एग्जांपल मैंने करवाया आपको, ऐसे भी काफ़ी सारे एग्जांपल अभी आगे होंगे अलग-अलग इक्वेशन पे, जिससे जो आपने थियरी पढ़ी है तो वो थियरी का यूज़ कहाँ कहाँ पे हो रहा है वो आपको पता चलेगा, ठीक है। Thank you.